आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Students तो आज के हमारा Question है What is Elastic Collision? Write its Properties तो Elastic Collision क्या है? Elastic Collision एक ऐसा Type का Collision है जिसमें जो Collide करने वाले Bodies होती है ये Bodies एक दूसरे के साथ Collide करते हैं लेकिन इस Process में Kinetic Energy जो है Conserved रहती है कोई Change नहीं आता तो एक बड़ डिफाइन कर लेते हैं Elastic Collision को Elastic Collision Is A Type Of Of Collision Where There Is No Loss Of Kinetic Energy Of This System As A Result Of Collision ठीक है Collision के कारण Kinetic Energy में कोई Loss नहीं होना चीए अगला हमसे पुछा गया है Write Its Properties तो हम लोग Properties बताते हैं Properties Of Of Elastic Collision Are First जो हमने अभी भी देखा Kinetic Energy is Conserved हमने अभी देखी ले डेफिनेशन में तो यह तो प्रापर्टी है Kinetic Energy जो है Conserved रहने चाहिए Second is Momentum Is Conserved Kinetic Energy Conserved रहने की Velocity एक तरह से Conserved है Momentum की Value भी Conserved ही रहने वाली है Okay Third No Energy Conversion Occurs इसका मतलब Energy Conversion नहीं होता मैं बोलना क्या चाहता हूँ कि देखो हमने कई सारे Collision ऐसे देखे हैं जिसमें Collision होने के टाइम पे बहुत सारा Sound निकलता है एक तगड़ी आवाज आती है या Heat generate हो जाती है तो ऐसे कोई भी Collision कभी भी Elastic Collision नहीं हो सकते क्योंकि अगर Sound produce हो रहा है तो Sound क्या है एक तरह का Energy है तो एक का Produce होगा जब किसी तरह की Kinetic Energy इनमें से loss करेंगी और वही Energy इसमें Convert हो जाएगी तो अगर Elastic Collision है तो उसमें Kinetic Energy तो Conserved है और अगर Kinetic Energy Conserved है इनर्जी Conversion यहां पर नहीं हुआ तो यह पॉइंट सबको क्लियर हो गया होगा अब लास्ट पॉइंट है It is Highly Unlikely Collision In Real World तो यह बात तो आप लोग समझी गए होंगे कि यह थोड़ा सा Unlike Collision है मतलब हमें जनरली मिलेगा नहीं ऐसा Collision देखने को जनरली रियल लाइफ में इसका reason क्या है ऐसे Collision बहुत रेर हैं जहां पर एनर्जी का कोई भी loss हो ना केसी और फॉर में ऐसी Collision बहुत ही रेर हैं जिसमें बिल्कुल भी sound ना निकले या फिर बिल्कुल भी heat जनरेट ना हो तो अविसली ऐसे Collision अगर नहीं है तो यह ऐसा Collision नहीं हुआ जो हमें प्रैक्टिकली देखने को बिलेगा प्रैक्टिकली जो देखने को मिलते हैं वो होते हैं इन इलास्टिक कोलीजन्स तो आई होप सब को एक कॉशिन क्लियर हो गया होगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड लग क्लासिक्स चुट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर